Hello guys, welcome back to my channel Ansari Desi kitchen. यहाँ पे हमने पहले से ही मैदा गूंद लिया था, इसमें अजवाइन और नमक देके इसको अच्छी तरह से गूंद के कुछ देर के लिए रख दिए थे। उसके बाद मैंने यहाँ पे इसको गोल शेप में बेल लिया है और इसके ऊपर बॉईल किया हुआ आलू इसके ऊपर रख के चारों तरफ अच्छी तरह से हम फैला देंगे। आलू हाथ में ना चिपके इसके लिए हल्का हल्का तेल लेके हम इसको अच्छी तरह से पतली लेयर में फैला देंगे। देखिए यहाँ पे फैला दिया। अब इसको हम रोल कर लेंगे, जैसे हल्का सा रोल करते हैं वैसे इसको रोटी को रोल कर लेंगे। बस हल्का हाथों से इसको रोल करना है, अगर ज़्यादा टाइट करेंगे तो ये पिचक जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने हल्के हाथों से रोल कर लिया है, इसको हल्का हल्का पुश कर देंगे, थोड़ा सा पतला हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हल्का हल्का हम पतला कर रहे हैं मिला मिला के। उसके बाद इसको सर्कल शेप में हम कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं सर्कल शेप में सारा कट कर लूँगी। इसका शेप देखिए अंदर से आपको जलेबी जैसे दिख रहा होगा। ऐसे हम सारे को अच्छी तरह से कट कर लेंगे, ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे वरना फ्राई करते समय अंदर का नहीं पकेगा। तो देखिए हमने इसको ज़्यादा ना मोटा ना ज़्यादा पतला रखा है, कट कर लिया। उसके बाद दो उंगली की मदद से इसको अंदर से चिपटा कर देंगे। यहाँ पे एक अंडा को हमने फोड़ लिया है, इसके अंदर हम कुछ नहीं डाले, इसको बस ऐसे ही मिक्स कर रहे हैं। उसके बाद इसके अंदर अंडा में डिप करके गरम तेल में इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते समय शुरू में गैस की फ्लेम हाई रखेंगे, फिर मीडियम कर देंगे, क्योंकि ये अंदर तक पकना बहुत ज़रूरी है। अगर अंदर तक नहीं पकेगा तो ये क्रंची नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर गैस के फ्लेम मैंने लो कर रखा है। उसके बाद दोबारा से मैं हाई कर दूँगी थोड़ा सा पकने के बाद। तो देखिए एक साइड का हो गया है, हम दूसरे साइड को भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पे गैस की फ्लेम हाई कर दूँगी, क्योंकि ये अंदर तक हल्का हल्का पक चुका है। अब गैस की फ्लेम हाई करके इसको अच्छी तरह से पका सकते हैं। तो देखिए आपको दिख रहा होगा कितना अच्छा दिख रहा है। ऐसे बिल्कुल सेम फ्राई कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें और हर recipe को ट्राई करते रहें। देखिए यहाँ पे मैंने सारे को निकाल लिया है। अब हम यहाँ पे दूसरा recipe ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक ब्रेड लिया है, इसके ब्राउन वाले साइड को हम अच्छी तरह से कट करके साइड कर देंगे। देखिए यहाँ पे मैं ब्राउन वाले साइड को अच्छी तरह से कट करके साइड कर दे रही हूँ। पर ध्यान रखें कि ब्रेड के कुछ भी बनाते हैं तो ब्रेड ताज़ा लाएं, अगर बासी ब्रेड होती है तो टूटने लगता है। तो यहाँ पे ताज़ा ब्रेड का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद देखिए इसको अच्छी तरह से लंबे लंबे पीस में कट कर लूँगी। अब हम इसको स्क्वायर शेप दे देंगे। तो देखिए यहाँ पे सारे को स्क्वायर शेप में मैं कट कर लूँगी।
अगर आप कोई और शेप देना चाहते तो वो भी दे सकते हैं, आपके ऊपर एक सर्कल टाइप में दे सकते हैं, किसी बोतल के ढक्कन की मदद से सर्कल बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने आलू को बॉईल करके रख लिया है। तो अब इसको हम गोल गोल बना लेंगे दोनों हाथ की मदद से। तो देखिए यहाँ पे गोल गोल बना के उसके अंदर से गोला कर देंगे, जैसे कटोरी बनाते हैं वैसे इसको कटोरी शेप दे देंगे। उसके बाद इसके अंदर हम चीज़ को ऐड करेंगे। अब हम इसको दोबारा से गोल कर देंगे ताकि चीज़ अंदर चला जाए, बाहर ना आए। उसके बाद यहाँ पे मैंने मैदे को घोल बना रखा है, इसमें हल्का सा नमक दे के मैदा का घोल बना के रख रखा है। इसको अब जो हमने आलू के गोले को बना रखा था मैदे के अंदर डाल के उसके ऊपर हम जो ब्रेड कट करके रखा था उसके ऊपर अच्छी तरह से चिपका देंगे हल्के हाथों से। ध्यान रखें आराम से चिपकाए ताकि फ्राई करते समय ब्रेड निकले ना। देखिए बाकी को भी हम इसी तरह बना लिए हैं।
तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बिल्कुल बॉल शेप में बन चुका है। अब हम इसको गरम तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। पर ध्यान रखिए कि फ्राई करते समय ज़्यादा समय नहीं लगेगा क्योंकि ब्रेड पहले से पका होता है। बस हम इसको हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना होता है, उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे क्योंकि इसके अंदर सारा चीज़ तो पका हुआ है, इसको पकाने की क्या ज़रूरत है, बस हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है, उसके बाद निकाल लेना है। तो देखिए हमारा सा हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक,
चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video.